दोस्तों, आज बहुत ही बढ़िया मैं आपके सामने एक बोर्ड लेके आया हूँ, जो कि हमारा बोर्ड यदि आप मिस्त्री हैं तो बहुत उपयोगी है ये आपके लिए। आप इसको ज़रूर बना लें, बहुत ही आवश्यकता होती है, बहुत सुरक्षा होती है इससे। इसको बनाने के लिए हमने तीन स्विच, दो फाइव पिन सॉकेट, एक टू पिन, एक वोल्ट मीटर डिजिटल और दो होल्डर, एक एमसीबी का प्रयोग किया है। देख पा रहे हैं हमारा ये सीरीज, एक बल्ब हमने सीरीज में लगाया है, एक मेन लगाया है। दोस्तों, हमारे पास जो इक्विपमेंट रिपेयरिंग होने के लिए आते हैं, जो भी वस्तु आता है वो रिपेयरिंग होने के लिए सामान, जो भी प्रोडक्ट बनने के लिए आएगा, वो प्रोडक्ट कहीं अगर यदि शॉर्ट है, देख पा रहे हैं एमसीबी हमने, तो एमसीबी लगाने से फ़ायदा होगा कि वो शॉर्ट हो जाएगा। और जो भी हमारे पास बनने के लिए आ रहा है सामान, पहले हम उसको सीरीज में चेक करते हैं। ये हमारा चेक करने का पहला फार्मूला शुरू यहीं से होता है। यदि आप ऐसा नहीं कर रहे हो तो आप बहुत गलत कर रहे हैं। आप तुरंत एक ऐसा या इससे भी छोटा जैसा भी आप समझ सकें एक सीरीज बोर्ड ज़रूर बनाएं। देख पा रहे हैं हमने आठ दस का बोर्ड ले रखा है और बोर्ड की सीट पर हमने अपने सभी सामान को असेंबल कर दिया है। अभी एमसीबी हम बोर्ड में के साइड में कटिंग करके रखा है, उसमें लगाएंगे। दोस्तों, ये हमारा छः एम्पियर का एमसीबी है। एमसीबी कनेक्शन आप लोगों को एक बार बता दूं, एमसीबी में हमें इन और आउट दोनों लिखा रहता है। कभी भी एमसीबी को जब आप सीधा अपने हाथ में, दाहिने हाथ में या बाएं हाथ में सीधा अपने तरफ बटन को, स्विच को सामने रखेंगे, तो उस समय हमें नीचे से इन कराना होता है, ऊपर से आउट, ऊपर से लोड निकालना पड़ता है और नीचे से लाइन देना पड़ता है। जैसा कि आप अभी देखेंगे, ये एंकर कंपनी का है एमसीबी। आप जब भी प्रयोग करें अच्छी कंपनी का प्रयोग करें। मैं ये नहीं कहता कि आप सिर्फ एंकर का ही लें, बहुत से अच्छे अच्छे कंपनियां हैं। देख पा रहे हैं ये तीर का निशान लगा हुआ है, उसमें एल I N E यानी लाइन लिखा हुआ है। और इस तरफ आप हमारे बाएं हाथ तरफ देख पा रहे हैं, वहाँ पे लिखा है एल ओ डी यानी लोड, यानी वहाँ से हमें आउट कराना है। अभी हम वायरिंग यहीं से शुरू करेंगे। पहले आपको इसको तो वायरिंग करके दिखा देते हैं कैसे हमने लगाया। दोस्तों देख पा रहे हैं आप, यहाँ से इन, वहाँ से उस तरफ से आउट हमने करा दिया। अब हम एमसीबी को सेट करेंगे। सेट करने के लिए हमने एक पत्ती भी लगा रखी है।
जैसा कि आपने देख, जैसा कि आप देख ही रहे हैं, सीट पे हमारे सभी सामान असेंबल पहले से ही कर रखा था। अभी हम वायरिंग शुरू करेंगे। वायरिंग करने के लिए सबसे पहले हम एक वायर को उठाएंगे और जो हमारे तीनों स्विच हैं उसमें दे देंगे। इसमें देने के बाद वहाँ से हमारा फेस का वायरिंग पूरा हुआ। अब हम बटन से वायरिंग सबका करना शुरू करेंगे। एक बटन से देख पा रहे हैं फाइव पिन पे हमने दे दिया, दूसरे से फाइव पिन पे जो दिया ये सीरीज बोर्ड है। इस तरफ जो भी आप मैं कस रहा हूँ देख रहे हैं आप, ये सीरीज का प्लग है हमारा फाइव पिन। और यहाँ से ले जाके ऊपर जो होल्डर है होल्डर में दे दिया दूसरे पॉइंट से। अभी हम जो बीच वाला खाली है हमारे पास, इसे हम मेन होल्डर में देंगे, जो ऊपर आप देख पा रहे हैं अभी हम कस रहे हैं। इस होल्डर ये हमारा मेन लाइन होगा। कभी भी यदि हमें आवश्यकता पड़ी तो इसमें हम लैंप लगा के काम वाम करने में आसानी होगी। दोस्तों एक बटन से हम, क्योंकि हमारा एक दो टू पिन जो है सॉकेट है, इसमें इसके लिए बटन कम पड़ रहा था, तो हमने एक ही बटन से एक फाइव पिन एक टू पिन जो मेन हमारा रहेगा वो रहेगा एक ही बटन से। अभी हमारा फेस का वायरिंग पूरा हुआ। अब हम न्यूट्रल की वायरिंग करेंगे। देख रहे हैं ये हमारा मेन हुआ, ये बटन से एक टू पिन एक फाइव पिन पे हमने दे दिया पहले बटन से, दूसरे बटन से होल्डर पे, और तीसरे से सीरीज बोर्ड में। देख रहे हैं सीरीज हमें कैसे कनेक्शन करना है आप समझ पा रहे हैं। ये सीरीज का होल्डर है जहाँ उठा हमने अभी रखा है। और ये हमारा डिजिटल वोल्ट मीटर है। फेस का वायरिंग हमारा पूरा हो गया है। अभी आप तार का एक टुकड़ा और लेंगे। अब हम न्यूट्रल का वायरिंग करेंगे। न्यूट्रल का वायरिंग करने के लिए सबसे पहले हम जो हमारा टू पिन ऊपर खाली है मैं वहाँ से शुरू करूँगा। आप कहीं से भी कर सकते हैं, चाहे इस टू पिन से करें चाहे उस होल्डर से करें, क्योंकि न्यूट्रल तो हमें हर पॉइंट में पहुंचाना ही है। न्यूट्रल को हम डायरेक्ट देते हैं और फेस को बटन से कंट्रोल करते हैं। इस बात का आप ये ध्यान रखेंगे तो आप कोई भी बोर्ड असेंबल कर सकते हैं। देख रहे हैं न्यूट्रल का हमने पहला वायर कसा, दूसरा भी फाइव पिन में कसना है और इस होल्डर में कसना है जो हमारा सीरीज लैंप के लिए हम प्रयोग में कर रहे हैं। हम नाप लिए, नाप लेने के बाद तार को कट कर दिए। अभी बीच से हम क्रैक करेंगे, आसानी से हो जाता है। इसके लिए आप कटर का प्रयोग कर सकते हैं। कैंची से मेरी आदत पड़ चुका है इसलिए मैं कर पाता हूँ। यदि आप कैंची से नहीं होता, बहुत से मित्रों से कट जाता है, तो आप कटर आता है तीस रुपये का, आप उसे ले सकते हैं।
दोस्तों, इसी तरह के टेक्निकल वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। यदि आप सब्सक्राइब अभी नहीं किए हैं तो तुरंत आप सब्सक्राइब कीजिए, इससे हमें मोटिवेशनल मिलता है व उत्साह बढ़ता है। न्यूट्रल का तीसरा पॉइंट देख रहे हैं हम फाइव पिन में दे रहे हैं, जो कि हम मेन में यूज करेंगे, हमारा सीरीज नहीं है वो। कोई वस्तु डायरेक्ट चलाने के लिए हम प्रयोग करेंगे। शुरू में वीडियो फास्ट हो गया, इसके लिए अभी न्यूट्रल में हमारा कनेक्शन पूरा हुआ। अब ये जो टू पिन है हम उसमें देंगे। देख पा रहे हैं हमने टू पिन में दे दिया है और टू पिन में ही हमने न्यूट्रल का जो बोर्ड के बाहर वायर निकालेंगे वो, वो भी उसी में कस रहे हैं। ये जो हमारा छोटा टुकड़ा बचा न्यूट्रल का, ये हम वोल्ट मीटर के एक पॉइंट में दे देंगे। जो हमारा डिजिटल वोल्ट मीटर है आप देख पा रहे हैं। अगर आपको ये वोल्ट मीटर चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम पे जुड़ सकते हैं, वहाँ से आप परचेस कर सकते हैं, या तो आपके नज़दीकी मार्केट का आइडिया हो तो आप अपने मार्केट में पता करें, मिल जाएगा। ये आपको लगभग सौ रुपया से लेके एक सौ बीस तीस रुपये तक शायद मिलेगा। न्यूट्रल का वायरिंग भी हो गया हमारा, फेस का भी हो गया। एमसीबी से जो हम आउट करा रहे हैं, इसे जो स्विच पे हमारा पहला वायर गया था उसमें एक कर देंगे दोनों को, और वोल्ट मीटर के एक दूसरे सिरे पे हम इसे टाइट कर देंगे। दोस्तों, इसके बाद मैं आपको चेक करके दिखाऊंगा, वीडियो में पूरा लास्ट तक बने रहें। देख पा रहे हैं हमारा बोर्ड तैयार हो चुका है। मैं आपको फिर से एक बार बता दूं कि हमारा मेन वायर है जो पकड़ देख रहे हैं आप, मेन वायर को हमने वोल्ट मीटर पर से ला के सीधा सीधा इसमें तीनों में दे दिया। स्विच पे, स्विच पर से एक सॉकेट, एक टू पिन पे, एक फाइव पिन सॉकेट पे दे दिया। बटन से दूसरे बटन से डायरेक्ट जो हम यूज करेंगे होल्डर उस पर दे दिया। बचा हमारा तीसरा स्विच। तीसरे स्विच से हमने उठा के ये सीरीज, बहुत ध्यान से सुनिए, ये सीरीज पे दे दिया। देख पा रहे हैं कैसे दिया गया है। दूसरे छोर से उठा के होल्डर पे देना है। आप इस पर ज़्यादा ध्यान से आप ध्यान दें। इस बटन से उठा के एक सिरे पे लाइन एल जिस पे लिखा है उस पर, और जिस पे फिर एन लिखा है वहाँ से निकाल के दूसरा हम होल्डर पर दे देंगे। और इसमें जब दोनों हम तार को शॉर्ट करेंगे तो हमारा एक फेस न्यूट्रल तो मिलता रहता है और दूसरा यहाँ से मिलेगा। अभी मैं आपको प्रैक्टिकल आपने देखा ही कैसा जल रहा था शुरू में।
दोस्तों, इसी तरह के टेक्निकल वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आपको जिस भी टॉपिक पे वीडियो चाहिए आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। हमारा प्रयास यही है कि आप भी सीखें और अच्छे से सीखें। तो ये एमसीबी का प्रयोग आप ज़रूर कीजिए। अभी हमारा बोर्ड तैयार हो गया है। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।